सीआईएसएफ की महिला कांस्टेबल ने कंगना रनौत को जड़ दिया थप्पड़, पूरे देश भर में हो रही है चर्चा। नमस्कार, मैं किशन कुमार हूँ। दोस्तों, कंगना रनौत एक बार फिर से चर्चाओं में आ गई हैं। अभी हाल ही में चुनाव की वजह से चर्चा में थी। हिमाचल प्रदेश से सांसद तो बन चुकी हैं, उस वजह से भी चर्चा में थी, लेकिन अभी कुछ घंटों पहले की ही घटना है। चंडीगढ़ एयरपोर्ट पर चेक इन करते वक्त सीआईएसएफ की महिला कांस्टेबल कंगना रनौत को थप्पड़ जड़ देती है। जी हाँ, पूरी बात बताते हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आप जानते हैं कंगना रनौत अपने बेबाक बातों के लिए, विवादित बातों के लिए, बयानबाजी के लिए चर्चाओं में हमेशा रहती हैं। बयानों से कई लोग इत्तेफाक रखते हैं तो कुछ प्रतिशत लोग नाराजगी भी जाहिर करते हैं। आपको बता दें कि पहले कंगना रनौत ने एक बयान दिया था कि किसान जो आंदोलन करने आ रहे हैं वो सौ सौ रुपये लेकर के चले आते हैं। इस बात से पूरे देश भर में एक अलग ही माहौल बन गया था। कंगना रनौत वैसे भी एक अभिनेत्री हैं और उनको लोग खूब जानते और पहचानते हैं, देखते हैं। कंगना रनौत के इस बयान से पूरे देश भर में एक अलग ही माहौल बना और कई सारे लोगों ने इस पर प्रतिक्रिया भी दी। आपको बता दें कि चंडीगढ़ एयरपोर्ट पे कंगना रनौत जैसे ही चेक इन करती हैं, एक स्टेप सिक्योरिटी क्रॉस करने के बाद दूसरे स्टेप जब पहुंचती हैं तो वहां खड़ी सीआईएसएफ की महिला कांस्टेबल इनके चेहरे पर थप्पड़ जड़ देती है। तुरंत ही अफरा तफरी का माहौल बन जाता है। पूछने पर महिला कांस्टेबल नाराजगी व्यक्त करते हुए कहती है कि तुम किसानों को सौ सौ रुपये लेकर के धरना देने वाला बता रही थी, उस धरने में मेरी माँ भी बैठी थी, क्या मेरी माँ सौ रुपये लेकर आई थी, क्या तुम वहाँ बैठ सकती हो? इस तरह की बयानबाजी करते हुए महिला कांस्टेबल ने अपना गुस्सा जाहिर किया और ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल चल रहा है। दोस्तों, आपको बता दें कि इस घटना के बाद कंगना रनौत ने एक वीडियो जारी किया है। सोशल मीडिया पे वो भी वीडियो वायरल हो रहा है। उसमें कंगना रनौत ने कहा, महिला कांस्टेबल द्वारा मेरे साथ किए गए दुर्व्यवहार के कारण मुझे ढेर सारे फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं, मुझे इसके बारे में आप सबको बताना है। मैं जब चेक इन कर रही थी तो महिला कांस्टेबल ने मेरे चेहरे पर थप्पड़ जड़ा। मैं सेफ हूँ, लेकिन गुस्से में उसने ये बात बताया कि किसानों को मेरे द्वारा बोले गए शब्दों से वो नाराज़ थी और देश भर में जिस तरह से अराजकता फैल रही है, जिस तरह से माहौल बन रहा है, उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, ये सोचने वाली बात है। इस तरह की चीज़ों को लेकर कंगना रनौत ने भी एक वीडियो जारी कर दिया है और वो वीडियो भी सोशल मीडिया पे खूब वायरल चल रहा है। जिम्मेदार लोगों का कहना है कि महिला कांस्टेबल के द्वारा इस तरह की हरकत करना गैर जिम्मेदाराना है, इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। गुस्सा जाहिर करने का ये तरीका बिल्कुल गलत है। तो सोशल मीडिया पर भी इस मामले की कड़े शब्दों में लोग निंदा भी खूब कर रहे हैं। आप सब क्या कुछ सोचते हैं इस घटना और इस कार्य को लेकर के, इस मामले को लेकर के, ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगली वीडियो में कुछ और, फिलहाल वीडियो को शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। नमस्कार, धन्यवाद।